नमस्कार साथियों, CG JOB EDUCATION में आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। जो साथी नए होंगे हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। जरूरी सूचना है, cgvyapam के द्वारा जरूरी सूचना प्रकाशित की गई है। जी हाँ, नोटिफिकेशन के माध्यम से अपने व्यापम प्रोफाइल से आधार लिंक कराना जरूरी है। जी हाँ साथियों, अपने प्रोफाइल से आधार लिंक करवाना बहुत ज़रूरी है। यदि आप आधार लिंक नहीं करवाते हैं तो शिक्षक भर्ती सहित अन्य जो नौकरियों में काउंसलिंग होती है उस काउंसलिंग से आप वंचित भी हो सकते हैं। व्यापम ने इसके लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। जी हाँ, विस्तार से चर्चा करेंगे। जो साथी नए होंगे भाई हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए वीडियो पर आते हैं। जैसा कि आप सभी को एक नोटिफिकेशन शो हो रहा है, 19 जून अर्थात कल की ये नोटिफिकेशन है। कार्यालय छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर अर्थात cgvyapam के माध्यम से ये जो प्रेस विज्ञप्ति है जारी किया गया है। देख सकते हो, छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल की परीक्षाओं में परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए व्यापम ने प्रोफाइल के साथ आधार लिंक करने की सुविधा प्रदान की गई है। देखिए, प्रोफाइल आप जो प्रोफाइल बनाए हैं व्यापम में, उसी प्रोफाइल में आपको आधार नंबर लिंक करना है। एक बार आधार नंबर लिंक हो जाने के बा-, बाद में प्रोफाइल में संशोधन करने की किसी भी प्रकार की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। अभ्यर्थी को व्यापम आने, फीस भुगतान करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वे स्वयं ही ऑनलाइन प्रोफाइल में संशोधन कर सकेंगे। इसलिए देख सकते हो इसकी सुविधा क्या होगी आने वाले समय में, मैं ये भी आप सभी को बता दूं। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे, देखिए, आधार लिंक करने से प्रोफाइल के साथ जुड़े सभी आवेदन पत्र उस आधार के साथ में जुड़ जाएंगे। इसलिए अभ्यर्थियों को काउंसलिंग की प्रक्रिया में भी सुविधा मिलेगी। यहाँ पर देख सकते हैं, शिक्षक भर्ती के रिजल्ट आने के बाद काउंसलिंग होगी, आप सभी जान रहे हैं। तो काउंसलिंग में भी आपकी सुविधा होगी। किसी भी अभ्यर्थी ने गलती से यदि एक से अधिक प्रोफाइल बना ली है तो आधार लिंक करने से सभी प्रोफाइल आपस में मर्ज हो जाएंगे और परीक्षार्थी एक ही लॉगिन के द्वारा व्यापम की जो परीक्षार्थियों से संबंधित यह सभी आवेदन भर सकेंगे। देखिए, आप सभी जान रहे हैं कि कुछ न कुछ गलतियों की वजह से, अ, जो साथी है कई सारे प्रोफाइल बना लिए हैं ताकि सुधार हो, सही हो। अब ये कई सारे जो, अ, कहना चाहिए प्रोफाइल आपने बना रखा है वो सभी मर्ज हो जाएंगे और एक ही प्रोफाइल में मर्ज हो जाएंगे और अपने स्वेच्छा अनुसार आप उसको एडिट कर पाएंगे। ठीक है, इसके लाभ भी होगा। देखो, भविष्य में व्यापम की वेबसाइट पर प्रोफाइल बनाने, बार-बार आपको प्रोफाइल बनाने की जरूरत नहीं है। ऑनलाइन आवेदन करने, काउंसलिंग में भाग लेने के लिए भी आपको आधार लिंक करवाना इसलिए बेहद जरूरी है। तो किसी भी प्रकार के नौकरी में आने वाली असुविधा से बचे साथियों, और बिल्कुल आप आधार लिंक करवाएं। देखिए, अभी आधार लिंक कहां से कैसे होगा इस संबंध में कोई अभी सूचना प्रकाशित नहीं हुआ है, डेट प्रकाशित नहीं हुआ है, लेकिन व्यापम द्वारा जो भी तिथि, जो भी तारीख आएगी, जैसे भी आएगी, ठीक है, और cgvyapam के ऑफिशियल साइट में जो भी, अ, लिंक मिलेगी हम बिल्कुल हम अपने चैनल के माध्यम से साझा करेंगे। जो साथी नए हैं भाई, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सही और सटीक जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके, शिक्षा से जुड़ी जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। इस वीडियो में इतना है, इतना ही। जो साथी नए हैं भाई, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।